Hello everyone, welcome back to math askyourdoubt series के ये क्वेश्चन है, ये जीके बाबा के द्वारा भेजे गए हैं, ठीक है। तो कहाँ पे आपको भेजना, अगर आपका भी डाउट हुआ तो, तो आपको भेजना है exam portal sscmathon at the rate of Gmail dot com पे। देखो क्या दिया हुआ है question, a man covers a certain distance on scooter and he travels six kilometre per hour faster, he would have taken four hour less, but if he decreases speed six kilometre per hour he takes six hour more, find the distance. मैं आपको दो तरीका दिखा दूंगा, एक तरीका होता है नॉर्मली और दूसरा तरीका होता है शॉर्टकट, ठीक है। तो सर शॉर्टकट का तरीका क्या होता है सर? सर अगर आपको दो स्पीड दिया हुआ है एस वन और एस टू एंड दो टाइमिंग दिया हुआ है, टाइमिंग के बीच में गैप दिया हुआ है, देखो यहाँ पे चार घंटा दिया हुआ है, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा सर? डिस्टेंस हो जाएगा S one S two upon S one minus S two into four, ठीक है। तो यहाँ से एस वन एस टू क्या दिया हुआ है सर नहीं पता है सर, चेक कर लेंगे। अभी ये स्पीड का फॉर्मूला होता है, ठीक है। पहले केस में देखो सर एस वन पहला इनिशियल स्पीड रख देते हैं, एस टू क्या दिया हुआ है sir six hour six kilometre per hour ज़्यादा है, ठीक है। आपने six kilometre per hour faster किया तो sir S one plus six लिख सकते हैं, हाँ सर। और एस वन एस टू का डिफरेंस, या फिर बोल सकते हो ये S two minus S one लिख सकते हो। ये कहाँ से आता है आपको अभी सिखा देंगे किस तरीके से आता है। तो ये सिक्स इंटू फोर, तो ये डिस्टेंस हो गया, ये पहले केस के। दूसरे केस के क्या दिया हुआ सर एस वन आपने क्या लगाया, if he decreases speed six kilometre per hour, तो S one into S one minus six upon नीचे क्या हो जाएगा sir six kilometre per hour, that is equals to कितना सर छः घंटा मोड़ लेते हो तो सर इंटू सिक्स। तो ये दोनों समान है क्योंकि सेम डिस्टेंस है, इसी कारण से समान हो जाता है। तो ये दोनों को काटो, दो तिया छः, दो दूना चार, एस वन एस वन कट गया, तो यहाँ से थ्री एस वन माइनस छः तिया अठारह बराबर टू एस वन प्लस छः दूना बारह, ठीक है। आपको समझ में आया एस वन बराबर ये कितना होता है सर तीस हो गया। जैसे ही एस वन तीस आया तो आप इसमें बिठाओ, फॉर्मूला में बिठाओ, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, आपको डिस्टेंस मांगा था, डिस्टेंस बराबर आ जाएगा एस वन है तीस गुना एस टू कितना है सर थर्टी सिक्स हो जाएगा, अपॉन नीचे टाइम कितना होगा सर छः घंटा गुना चार, तो सर चार से काटते हो तो दो दूना चार, दो तिया छः, तीन से तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तो बारह दूना चौबीस इंटू तीन कितना होता है सर सेवन ट्वेंटी। एज यहाँ पे कोई आंसर नहीं दिया हुआ था तो हम लोगों को ये प्रोसीड्योर सबसे अच्छा लगेगा, ठीक है, हम लोगों को जल्दी हो जाएगा। ये आ गया सेवन ट्वेंटी। अब आपको लग रहा होगा सर आपने ये कैसे लिख दिया S one S two into upon S one minus S two. देखो समझते हैं थोड़ा सा, ठीक है, समझ लेते हैं। हमें क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है, तो speed equals to distance upon time लिख सकते हैं, हाँ सर लिख सकते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा सर, अभी नॉर्मली समझो पहली केस में क्या दिया होता है sir, speed distance equals to क्या हो जाएगा sir, distance equals to speed into time हो जाएगा। पहले केस में क्या दिया होता सर, पहले केस में आपको दिया हुआ था सर छः किलोमीटर पर आवर फास्टर चला रहे हो, तो डिस्टेंस इक्वल्स टू दूसरे केस में सर एस प्लस सिक्स लिख सकते हो, हाँ सर लिख सकते हैं। ये एस टू पकड़ लो, इसको एस टू पकड़ लो, S two equals to S plus six.
अच्छा ठीक है, तो या आपने लिख लिया एस टू गुना आपका कितना टाइम लगा कम, सर टाइम कम लगा चार घंटा, सर टी माइनस फोर लिख सकते हो, हाँ सर दोनों डी समान है, लेकिन हमें डी को समान नहीं करना है सर, टी को समान कर देते टी बराबर डी अपॉन एस, क्योंकि हमें डी ही मांगा था। अगर इक्वेशन से आपने डी हटा दोगे तो कैसे सॉल्व करोगे, तो sir T equals to D upon S, D upon S बिठा दो, तो यहाँ से हिसाब लगाते हैं क्या हो जाएगा, S two into T minus four, यहाँ पे एस वन लिख लो, यहाँ पे एस वन लिख लो, बराबर यहाँ पे टी के जगह पे लिख लो S one D upon S one, sorry D upon S one, आपने टी के जगह पे रिप्लेस कर दिए, बराबर डी है, तो ये डी को हिसाब लगाओ तो क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा। तो इस डी को हिसाब लगाते हो तो कितना हो जाएगा sir, D into D into S two upon S one minus one, देखो इस डी को इधर लेके गए और उधर चल जाएगा कितना एस टू इंटू फोर, ठीक है एस टू इंटू फोर। अब यहाँ से क्या आया, डी बराबर कितना हो जाएगा sir, S two minus S one नीचे आ जाएगा, तो S two into S one into four upon S two minus S one. तो ये फॉर्मूला कैसे आता है स्पीड का, समझ में आ गया आपको, तो इसी फॉर्मूला से आप कर सकते हो। अब अगर कहोगे कि नहीं सर बेस फार्मूला से ही हमें दिखा दो, देखो बेस फार्मूला से ही आपका आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, बहुत आसान क्वेश्चन था ये, कोई डाउट नहीं होना चाहिए था। देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है कि आपका स्पीड पकड़ लिया क्या, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो distance equals to speed into time, ठीक है। हम दो इक्वेशन लेके चलेंगे, बहुत जल्दी हो जाएगा। देखो सर एक्स और वाई पकड़ लेते हैं, स्पीड के वैल्यू एक्स है एंड टाइम के वैल्यू टी वाई है, ठीक है। तो यहाँ से क्या कर लोगे, पहले केस में देखो सर डिस्टेंस कांस्टेंट है, तो एक्स वाई बराबर आपका क्या दिया हुआ है, स्पीड क्या कन्वर्ट हो रहा है सर सिक्स किलोमीटर फास्ट है, तो स्पीड के साथ एक्स प्लस सिक्स करो इंटू टाइम के साथ एक्स माइनस फोर करो, सॉरी वाई माइनस फोर होगा, वाई माइनस फोर करो। इन इक्वेशन से एक्स वाई कट जाएगा, हाँ सर दोनों तरफ से कट जाएगा, X Y into minus four X plus six Y minus twenty four, दोनों तरफ से एक्स वाई कट गया, तो यहाँ से कितना आता है sir six Y sorry four X minus six Y, या फिर बोल सकते हो six X minus four Y, sorry six Y minus four X बराबर ट्वेंटी फोर। हमने खाली ट्वेंटी फोर को उधर भेज दी, ये एक इक्वेशन। दूसरे केस में क्या हो जाएगा सर, एक्स माइनस सिक्स गुना वाई प्लस सिक्स, तो छः घंटा ज़्यादा ले रहा है ना, बराबर एक्स वाई, तो यहाँ से इक्वेट करोगे तो कितना आ जाएगा sir six X minus six Y that is equal to thirty six. तो सर सिक्स एक्स, ये फोर एक्स को इधर ही रखते हैं sir, four X minus six Y that is equal to twenty four minus twenty four minus twenty four था, और यहाँ पे six X minus six Y that is equal to thirty six. इन दोनों को सॉल्व करोगे कितना सेकंड टाइम लगेगा सर, बहुत कम सेकंड टाइम में हो जाएगा। देखो सर ये प्लस हो गया तो ये हट गया, तो यहाँ से कितना आता है सर माइनस टू एक्स बराबर चौबीस और छत्तीस बराबर साठ होता है, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया सर तीस आ गया। तो एक्स मतलब स्पीड तीस आ गया, तो टाइम कितना हो जाएगा सर, इस इक्वेशन में पुट कर दो सर तीस छः छः तीन अठारह एक सौ अस्सी माइनस थर्टी सिक्स बराबर आपको सिक्स वाई मिल गया। तो वाई के वैल्यू कितना होता है, छः से डिवाइड करो, छः तीन अठारह माइनस छः छः छत्तीस, तो कितना आता है चौबीस। तो एक्स वाई के वैल्यू बराबर डिस्टेंस होता है, distance equals to X Y, तो चौबीस गुना छत्तीस कितना हो जाएगा सर सेवन ट्वेंटी। देखो दोनों तरफ से ही आपका आंसर आ गया। ये और भी एक तरीका है लेकिन उसको सिखाने का कोई ज़रूरत नहीं, वो बहुत लेंदी होता है, ठीक है।
आशा करते हैं आपको क्लियर हो गया। अगर क्लियर हुआ तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्लियर है, अदरवाइज हम फिर से सोचेंगे, आपको किसी लाइव क्लास में आप आ जाना, आपको समझा दिया जाएगा। Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.